दोस्तों, मैं आज आपको shri mahalaxmi ji ki guruwar ki katha सुनाने जा रही हूँ। आजकल जो किताबें मिल रही है बाज़ार में, उनका वर्जन पूरी तरह से चेंज कर दिया गया है। तो मेरे पास एक पुराना, पुरानी किताब पड़ी थी, तो मैं उसी का कहानी आपको आज कथा स्वरूप सुनाऊंगी। इस कहानी की लेखक मेरे पास जो किताब है उसमें अगस्ती बंधु लिखा गया है। तो चलिए शुरुआत कर-, करते हैं guruwar ki katha। ओम ह्रीं श्री लक्ष्मी देवे नमः। कोई भी कार्य करने से पहले शांति मंत्र का पाठ करें। ओम श्री शंकराय नमः। ओम श्री कैलाश पतये नमः। ओम श्री पार्वती पतये नमः। ओम श्री शांति सागराय नमः। ओम श्री सुखदापाय नमः। ओम श्री विघ्नहर्ताय नमः। ओम शांति शांति शांति। श्री लक्ष्मी व्रत की कथा का श्रवण करने से दुख दारिद्र्य नष्ट होकर श्री लक्ष्मी की कृपा, धन दौलत प्राप्ति होती है तथा मन की आकांक्षाएं पूर्ण होती है, संतति दीर्घायु होती है। श्री लक्ष्मी विविध रूपिणी है, उनके अनेक नाम हैं। कैलाश में रहने वाली पार्वती, राजगृह में रहने वाली राज लक्ष्मी, घर घर में विराजमान गृह लक्ष्मी, स्वर्ग की shri mahalaxmi, भूलोक में स्थित लक्ष्मी, ब्रह्मलोक की सावित्री, गोलोक की राधिका, वृंदावन की रासेश्वरी, चंदनवन की चंद्रा, चंपकवन की विरजा, श्री राबदी की सिंधु कन्या, मालतीवन की मालती, पद्मावन की पद्मावती, केतकीवन की सुशीला, कुदम्बवन की कुदन-, कुंदनती, कदम्बवन की कदम्बमाला जैसे अनेक रूपों और नामों से श्री लक्ष्मी प्रसिद्ध है। ऐसे ही shri mahalaxmi देवी की यह कहानी है। द्वापर युग में bhadrashava नाम का एक राजा सौराष्ट्र देश में राज्य करता था। वह प्र-, पराक्रमी तथा उसे वह पराक्रमी था तथा उसे चार वेद, छह शास्त्र और अठारह पुराणों का पूर्ण ज्ञान था। suratchandrika नामक उसकी पटरानी अत्यंत सुंदर, सुलक्षणी और पतिव्रता थी। सात पुत्र तथा एक पुत्री shyambala से सुसज्जित उनका दाम्पत्य जीवन अति सुखी था। एक दिन श्री लक्ष्मी देवी के मन में राजा के राजगृह में जाकर निवास करने का विचार आया। उन्होंने सोचा कि राजगृह में निवास करने से राजा अपनी प्रजा को अधिक सुख दे सकेगा, जबकि किसी निर्धन के घर में वास करने से वह दी हुई धन संपत्ति को खा बैठेगा, खो बैठेगा। ऐसी, ऐसा विचार कर श्री लक्ष्मी ने एक वृद्धा ब्राह्मण स्त्री का रूप धारण कर suratchandrika रानी के महल के दरवाजे के पास धीरे-धीरे जाकर खड़ी हो गई।
उसे देखकर रानी की एक सेविका ने सामने आकर उस वृद्धा दिखाई देने वाली स्त्री से पूछताछ की। वृद्धा ने अपना नाम, पति का नाम, रहने का स्थान आदि समुचित जानकारी दे दी। वृद्धा स्त्री का रूप धारण किए हुए लक्ष्मी माता कहने लगी, मेरा नाम कमला है, पति का नाम भुवनेश है, हम लोग द्वारका के में रहने वाले हैं। तुम्हारी रानी पूर्वजन्म में एक वैश्य की पत्नी थी। वह वैश्य अति दरिद्र था। प्रत्येक दिन उन दोनों में पति पत्नी में झगड़ा होता रहता था। उसका पति प्रतिदिन उससे मारपीट करता रहता था। इन हालातों से परेशान होकर उसकी पत्नी एक दिन उसका घर छोड़कर एक वन में बिना कुछ खाए पिए इधर उधर भटकने लगी। उसकी यह दशा देखकर मुझे दया आ गई और धन संपत्ति देने वाली श्री लक्ष्मी व्रत की कहानी मैंने उसे सुनाई। मेरे कथानुसार उसने लक्ष्मी व्रत का पालन किया। श्री लक्ष्मी देवी उससे प्रसन्न हो गई, जिससे उसका दरिद्र नष्ट हो गया। संतति तथा संपत्ति से उसका घर भर गया। उनका जीवन आनंद से व्यतीत होने लगा। दीर्घायु तक समस्त सुखों का उपभोग कर अंततः वे मृत्यु को प्राप्त हुए। लक्ष्मी व्रत करने के कारण दोनों को लक्ष्मी लोक प्राप्त प्राप्त का वैभवपूर्ण जीवन बिताने लगे। जितने साल उन्होंने लक्ष्मी व्रत किया, उतने ही हजार वर्ष उन दोनों को सौख्य प्राप्त हुआ। अब उन्होंने राजकुल में जन्म लिया है। वही स्मरण दिलाने के प्रति मैं यहाँ आई हूँ। रानी की सेविका ने उससे लक्ष्मी व्रत की जानकारी पूछी, पूजा विधि की भी जानकारी ली। वृद्ध रूपधारी श्री लक्ष्मी जी ने उसे लक्ष्मी व्रत की जानकारी एवं महात्म्य बतला दिया। रानी की सेविका उस वृद्ध स्त्री का आभार मानकर राजमहल वापस चली गई तथा उसका संदेश महारानी को जाकर सुना दिया। राजवैभव में रहने वाली रानी को अपने ऐश्वर्य का बहुत घमंड हो गया था। वे उन्मत्त हो गई थी। वृद्धा का संदेश सुनकर वह यकायक गुस्से में आ गई और एक वृद्धा ब्राह्मण स्त्री को उद्दंडता के साथ अपमानित किया। परंतु वह वृद्ध स्त्री साक्षात लक्ष्मी थी, यह बात रानी को मालूम नहीं थी। रानी का उद्यम वर्तन देखकर श्री लक्ष्मी जी ने वहाँ रहना का विचार छोड़कर अपने स्वयं के ही निवास जाकर रहने का निश्चय किया। वहाँ से निकलते ही थोड़ी दूर पर उसे रानी की पुत्री shyambala मिली। राजमहल की घटना की पूरी जानकारी मिलने पर shyambala ने उसे वृद्ध ब्राह्मण स्त्री से क्षमा याचना की।
श्री लक्ष्मी जी को उस पर दया आई तथा प्रार्थना करने पर उन्होंने shyambala को लक्ष्मी व्रत की पूर्ण जानकारी दी। उस दिन margashish मास का बृहस्पतिवार था। shyambala ने भाव भक्ति से लक्ष्मी व्रत का पालन किया। इसकी फल प्राप्ति स्वरूप उसका विवाह सिद्धेश्वर नामक राजा के पुत्र मालाधर के साथ संपन्न हुआ। वहाँ उसे विपुल वैभव प्राप्त हुआ तथा वह अपने पति के साथ सुखपूर्वक राजवैभव में रहने लगी। इधर रानी suratchandrika द्वारा श्री लक्ष्मी जी के अपमान के कारण हुए उनके कोप से राजा भद्रश्रवा और भद्रश्रवा के राज्य का अस्त हुआ तथा उनके वैभव एवं ऐश्वर्य का लोप हो गया। उनकी दशा बड़ी शोचनीय हो गई। एक दिन suratchandrika ने अपने पति से कहा, अपनी बेटी के पति राजा पति के राजा हैं तथा बड़ा वैभवशाली हैं। उनके पास जाकर अपनी दशा का उल्लेख करने से उनको दया आएगी तथा वह कुछ न कुछ धन संपत्ति अवश्य देगा। भद्रश्रवा shyambala के पति के राज्य में गया। वहाँ थक कर एक तालाब के किनारे विश्राम लेते बैठ गया। इतने में shyambala की कुछ दासियाँ जलकुंभ लेकर जल भरने के लिए वहाँ आई। उन्होंने राजा भद्रश्रवा को देखा। उन दासियों ने उनके परिचय के बारे में पूछताछ तथा नाम ग्राम के विषय में पूछताछ की। राजा ने उन्हें पूर्ण जानकारी देकर अपना परिचय दिया। दासी दासियों को यह ज्ञात होते ही कि वे उनकी रानी shyambala का ही पिता है, वे दौड़कर राजमहल पहुँची और shyambala को सारी स्थिति का अवगत कराया। shyambala ने अपने पिता को आदर पूर्वक बड़े ठाट बाट के साथ अपने राजभवन में लाकर सत्कार किया और मिष्ठान आदि भोजन से संतुष्ट कर उनकी आवभगत की तथा यथोचित आदर सत्कार किया। कुछ समय पश्चात विदा होते समय shyambala ने उन्हें यथेष्ट धन भेंट स्वरूप प्रदान किया। राजा भद्रश्रवा अपने घर पहुँचा। देखकर suratchandrika को अपार आनंद हुआ। उसने भेंट स्वरूप दिए हुए धन कलश को खोलकर देखा तो उसमें धन के स्थान पर कोयला भरा हुआ पाया। श्री लक्ष्मी जी की कोप के कारण ही यह चमत्कार हो गया था। उनके दुख की सीमा न रही।
इसी तरह दुख भोगते हुए कुछ दिन पश्चात suratchandrika अपनी लड़की shyambala के पास गई। वह दिन margashish मास का अंतिम बृहस्पतिवार का था। shyambala ने लक्ष्मी व्रत धारण किया हुआ था। उसने अपनी माताजी से भी यह व्रत करवाया। suratchandrika भी अपने घर वापस आ गई। उसने लक्ष्मी व्रत किया था, इसलिए उसे गतकाल का वैभव फिर से प्राप्त हो गया। राज ऐश्वर्य फिर प्राप्त हुआ। कुछ दिन पश्चात shyambala अपने माता पिता से मिलने मायके आई। suratchandrika ने के मन में अपनी स्वयं के पिता को shyambala द्वारा कोयले दिए जाने पर तथा स्वयं की माता को कुछ भी न दिए जाने पर अपार क्रोध था। इसी दुर्भावनावश shyambala को किसी ने न तो आवभगत की, न कुछ पूछताछ की। उसका वहाँ अनादर भी किया गया, परंतु shyambala अपनी माता पर क्रोधित नहीं हुई। चलते समय उसने वहाँ से कुछ नमक अपने साथ बांध लिया। निवास स्थान पर shyambala ने पतिदेव से पूछा, मायके से क्या क्या सौगात लाई हो? तब उसने उत्तर दिया, राज्य का तथ्यांश सार लेकर आई हूँ। पतिदेव ने पूछा, इसका मतलब? उसने उत्तर दिया, कुछ देर ठहरो, सारी बात समझ आ जाएगी। उस दिन उसने भोजन की सभी चीज़ें बिना नमक के तैयार करने का आ, की आज्ञा दी। पतिदेव को भोजन परोसा, परंतु नमक के बगैर तैयार किए हुए भोजन के खाद्य पदार्थ उसे स्वादहीन लगे। पति को अप्रसन्न देखकर उसने भोजन थाली में कुछ नमक रख छोड़ा। खाद्य पदार्थ में मिलाने पर भोजन रुचिमय और स्वादिष्ट लगने लगा। shyambala ने पति को समझाया कि यह है राज्य का सार, जिससे उन पर जिनको जिससे उनको समाधान हो गया। इस प्रकार से जो कोई श्री लक्ष्मी व्रत श्रद्धापूर्वक भक्तिभाव से करेगा तो उसे लक्ष्मी की कृपा प्राप्त होगी, सुख शांति का लाभ होगा, सब मनोकामनाएं पूर्ण होगी। परंतु संपन्नता तथा वैभव प्राप्त होने के पश्चात लक्ष्मी व्रत करना कभी न भूलें। प्रत्येक बृहस्पतिवार को पोथी का पठन श्रवण अवश्य करें। ऐसी यह श्री लक्ष्मी व्रत की कथा बृहस्पतिवार की कहानी सभी को सफलता प्राप्त कराने वाली हो। शुभम भवतु। ओम शांति शांति शांति।